Hello everyone, DSSB Delhi Subordinate Service Selection Board की तरफ से वेकेंसी नोटिस जारी कर दिया गया है Advertisement No.3 Oblig 23 में आप देख सकते हैं Online apply करना होगा, last date जो है वो 20 December रहने वाली है बहुत सारे student जो है DSSB की वेकेंसी का काफी समय से जो है बेट कर रहे हैं कुछ वेकेंसी पहले आई थी, अभी वेकेंसी जो है वो कुछ निकाली गई है और आगे भी जो है वो निकाली जाएगी तो यहाँ पर जो हम बात कर रहे हैं, Government of NCT of Delhi Delhi Subordinate Service Selection Board की तरफ से जो वेकेंसी आती है बिलकुल पर्मानेंट रेगुलर बेस पर यह वेकेंसी रहती है आप सब भी जानते हो टोटल नंबर ओफ वेकेंसी कितनी आई है, केटिगरी वाइस जो है वो वेकेंसी बिलकुल शो की गई है जो कि मैं आप लोगों को वीडियो में दिखाने वाली है कौन सी पोस्ट की कितनी वेकेंसी है, सारी चीज़े हम देखेंगे अगर ओनलाइन एप्लिकेशन की बात करें पहले तो वेकेंसी नोटिस एडवर्टीजमेंट नंबर ध्यान में रखना है जो कि आपको बाद में भी काम आएगा 3.23 क्योंकि अगर आप में वेबसाइट पर जब जाकर देखेंगे तो आसानी रहेगी कि हमें 3.23 जो है एडवर्टीजमेंट देखना होगा ओपनिंग डेट की अगर हम बात करें तो ओनलाइन अप्लिकेशन अभी स्टार्ट नहीं है 21.11.2023 से स्टार्ट हो जाएंगे 20.12.2023 तक चलेंगे यानि एक महिने का टाइम आप लोगों को मिलेगा तो आप देख लेते हैं वेकेंसी जो है कौनकौन सी पोस्ट पर कितनी वेकेंसी निकाली गई है यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ ग्रूप B और ग्रूप C की जो है पोस्ट रहेगी बहुत सारे जो है पोस्ट पर वेकेंसी आई है जैसे फार्मासिस्टर, टेकनिशियन, असिस्टन, जूनियर रेडियो थेरपी टेकनिशियन, हम यहाँ पर बात करेंगे टीचिंग लाइन से जुड़ी जो वेकेंसी चारी की गई है ठीक है, बाकि आप लोग जो है वीडियो को पोस करके देख सकते हैं यहाँ पर जैसे लाइब्रेरी अटेंडेंट की जो वेकेंसी है यह ग्रूप C की वेकेंसी है ठीक है, यहाँ पर 91 ओबलिक 23 आप देखें स्पेशल एजुकेशन टीचर की वेकेंसी है अगर आपने ग्रेजुएशन के साथ में डिग्री डिप्लोमा किया है स्पेशल एजुकेशन का तो आप यहाँ पर आविदन कर सकते है यह ग्रूप B में आएगा और यहाँ पर नंबर ओफ वेकेंसी निकाली गई है 22 नेक्स्ट बात करेंगे कम्प्यूटर लेव या आईटी असिस्टन्ट तो यहाँ पर कम्प्यूटर में डिग्री डिप्लोमा या BCA, MCA वाले ग्रूप C की यह पोस्ट रहेगी इसमें भी वेकेंसी कितनी जारी की गई है 22 तो बिल्कुल पर्मानेंट वेकेंसी रहेगी है लेवरेटी अटेंडेंट की भी वेकेंसी है जो की ग्रूप C की वेकेंसी है 37 जो है यहाँ पर नमबर ओफ वेकेंसी निकाली गई है नेक्स्ट जो है यहाँ पर 112 अबलिक 23 मैटरोन की वेकेंसी है जो की फीमेल कैंडिडेट के लिए रिजर्व है और 62 यहाँ पर नमबर ओफ वेकेंसी निकाली गई है Warder के Vacancy है, जो कि केवल मेल Cand всем by रहेगी और यहाँ पर देखें, सबसे जादा यहाँपर निकाली गई है, वारडर की वेकेंसी 271 ठीक हैD, तो यह ऐसी वेकेंसी, जो कि आपके काम की है मुझे ऐसा लगता है, तो वो मैंने आप लोगों के लिए cover कर दी है, जैसे कि special educator teacher की है, computer lab या IT assistant की है, laboratory attendant की है और matron की है, warder की है, ठीक है, बाकी अगर कोई apply करना चाहेगा, और number of vacancy देखना चाहेगा, कितनी जो है, उसके category wise कितनी vacancy है उसमें, तो वो देख सकते हैं, ठीक है अभी ये short notice जा रही किया गया है, detail में advertisement आएगा, जिसमें age, qualification ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, तो candidate must apply online, online ही आविदन करना होगा, तो ये जो है, यहां पर आप लोगों को आविदन करना होगा, dssb.online.nic.in ठीक है, तो अभी application form की जो ही जो है, दिखाई दे जाएगा detail में advertisement, क्योंकि आप लोग वेट करें, अगर आप तयारी कर रहें, तो regular तयारी करते रहें, वेकैंसी बिल्कुल जल से जल जो है, वो आप लोगों को देखने को मिलेगी, क्योंकि election का time है, वो जादा से जादा वेकैंसी जारी करना इनका रहता है, election के time पर जो है, वो ऐसी बहुत सारी वेकैंसी आप लोगों को देखने को मिलती है, ठीक है, और detail में जैसे ही विगयापन जारी हो जाता है, आप लोगों को चैनल पर मिलेगा, वीडियो के माधियम से आप लोगों को मैं बताऊंगी, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, जादा जादा वीडियो को शियर करें, ताकि सभी लोगों को सूचना मिल सके, तो ये जो है में वेब साइट है, डेली सब और्डिनेट सर्विस सेलेक्शन वोट, गॉर्मेंट आप एंसीटी आफ डेली, तो यहाँ पर आप देखेंगे, 17 नवंबर 2023 वेकेंसी नोटिस एक आप देख रहे हैं यहाँ पर, 3 oblique 23, तो यह आपको नजर आ जाएगा, ठीक है, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू,